नमस्ते दोस्तों, आज हम सर पे होने वाले fungal infection के बारे में बात करेंगे, जिसे tinea Capitis कहा जाता है। ये क्यों होता है और इसका क्या इलाज है, सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बच्चों में ये इन्फेक्शन ज़्यादातर देखा जाता है। ये कॉन्टेजियस बीमारी है, मतलब एक आदमी से दूसरे आदमी में फैलती है, जैसे पिलो शेयर करने से, एक दूसरे की कंघी यूज़ करने से या कैप वगैरह शेयर करने से। तो इन सारे चीज़ों से ये इन्फेक्शन फैल सकता है। tinea Capitis ये स्काल्प पे होने वाला fungal infection है। इसमें डर्मेटोफाइट हेयर फॉलिकल को इन्फेक्ट करता है, जिसकी वजह से बाल टूटने लगते हैं। इस इन्फेक्शन में आपको स्काल्प पे छोटे-छोटे काले निशान दिखेंगे, जिसमें खुजली हो सकती है और कभी-कभी ज़्यादा खुजाने के कारण इसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी डेवलप हो सकता है, जिसके कारण छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं। दानों में से पस निकलने लगता है, जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण होता है। तो अब हमें फंगल के साथ-साथ बैक्टीरियल इन्फेक्शन की भी दवाइयाँ चालू करनी पड़ेगी। अब इस इन्फेक्शन को देख के ही पहचाना जाता है, लेकिन कंफर्म करने के लिए जहाँ पे इन्फेक्शन है वहाँ से थोड़ी स्किन लेके उसको माइक्रोस्कोप के अंदर चेक किया जाता है। इस इन्फेक्शन का इलाज लंबे समय तक चल सकता है और सबसे ज़रूरी बात है हाइजीन मेंटेन करना। इन्फेक्शन बस क्रीम से ठीक करना मुश्किल है। इसमें कुछ ओरल एंटी फंगल मेडिसिन का भी इस्तेमाल किया जाता है। एंटी फंगल दवाइयाँ इसमें इट्राकोनाजोल, टर्बिनाफिन या फ्लूकोनाजोल इस्तेमाल की जाती है। खुद से कोई भी दवाई का इस्तेमाल ना करें, इससे साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। कुछ एंटी फंगल क्रीम्स भी यूज़ की जाती है, जैसे लुलिकोनाजोल, कीटोकोनाजोल या क्लोट्रिमाजोल। एंटी फंगल शैम्पू, कीटोकोनाजोल और जिंक पायरिथियोन का कॉम्बिनेशन इस्तेमाल कर सकते हैं। खुजली ज़्यादा है तो कुछ एंटीहिस्टामिन दवाई दी जाती है। जैसे कि हमने बात की थी, fungal infection के ऊपर बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी डेवलप हो सकता है, जिससे कि स्काल्प के ऊपर छोटे-छोटे पसफिल दाने आ सकते हैं। तो इसके लिए कुछ एंटीबायोटिक क्रीम और अगर इन्फेक्शन ज़्यादा हो तो ओरल एंटीबायोटिक का भी इस्तेमाल करना पड़ सकता है। बहुत ज़रूरी है डॉक्टर को दिखाइए, क्योंकि इन्फेक्शन अगर ज़्यादा बढ़ जाए तो इन्फेक्टेड एरिया में परमानेंट हेयर फॉल की समस्या भी हो सकती है। तो यही थी कुछ इन्फॉर्मेशन इस इन्फेक्शन के बारे में। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए इजी नॉलेज को। Thank you.